Hello everyone, welcome back to my channel KIDZ EDUCATION. अगर आप मेरे चैनल पे पहले बार आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अगर आपको वीडियोस हेल्पफुल लगती हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ओके। और जिन लोगों ने मेरे चैनल को सपोर्ट किया है उनको मैं बहुत दिल से थैंक यू बोलना चाहती हूँ। And <clears throat> let's start the video. So in today's video I am going to explain you the poem from a railway carriage. ये पोएम जो है आपके क्लास 5 NEW MULBERRY ENGLISH BOOK <clears throat> में आपके सिलेबस में इंक्लूडेड है और this poem is written by Robert Louis Stevenson, okay. तो <clears throat> एक बहुत अच्छा ये पोएम है, छोटा सा ही है लेकिन बहुत मज़ेदार है। इस पोएम को पढ़ने से पहले हम एक बात डिस्कस करते हैं कि हम सबने ही ट्रेन में या बस में ट्रैवल किया है और हम सबको ही विंडो सीट पे बैठना पसंद होता है और हम सब बाहर देखते हैं, ठीक है। तो हम बाहर क्या देखते हैं? इस पोएम में पोएट डिस्क्राइब कर रहा है कि वो विंडो के बाहर क्या देख रहा है। एक रेलवे कैरेज में वो बैठा है, यानी एक रेल के डब्बे में बैठा है और वो बता रहा है कि उस विंडो के बाहर वो क्या देख पा रहा है, ठीक है। Let's start the poem. Faster than fairies, faster than witches, bridges and houses, hedges and ditches, and charging along like troops in a battle, all through the meadows, the horses and cattle. Okay, तो पोएट कह रहा है कि जो रेलगाड़ी है वो परियों से भी तेज़ चल दौड़ रही है और चुड़ैलों से भी तेज़ दौड़ रही है। वो ब्रिजेस यानी ब्रिज और घरों से भी तेज़ दौड़ रही है, वो खेतों से भी ज़्यादा तेज़ दौड़ रही है और डीचेस से भी। डीचेस का मीनिंग होता है एक गड्ढा जिसमें पानी भर कर रखा हो ताकि खेत में वहाँ से पानी डाला जा सके। और वो ऐसे आगे बढ़ रही है जैसे कि जंग में सारे सिपाही आगे बढ़ते हैं। और वो मैदानों से होकर गुजर रही है, ऐसे मैदान जिसमें पूरे घास भरे हुए हैं और वो <clears throat> घोड़ों से और जो बाकी सारे जानवर हैं उनसे भी तेज़ दौड़ रही है। All of the sides of the hill and the plain fly as thick as driving rain. और रास्ते में क्या क्या दिख रहा है कि पहाड़, <clears throat> कुछ मैदान दिख रहे हैं और वो इतने तेज़ दौड़ रही है और वो इतने तेज़ तेज़ भाग रहे हैं सारे जो व्यूज़ बाहर के, जैसे कि तेज़ बहुत तेज़ बारिश हो उस तरह से तेज़ तेज़ सारे जो बाहर जो भी पिक्चर दिख रहा है वो ऐसे तेज़ी से भाग रहा है। And ever again in the wink of an eye painted stations whistle by, here is a child who clambers and scrambles.
और एक आँख झपकने के अंदर ही जो पेंटेड स्टेशंस, यानी जो हम ट्रेन में बैठते हैं तो स्टेशंस भी आते हैं बीच बीच में, तो पेंटेड स्टेशंस जो है वो जल्दी जल्दी चले जाते हैं। और बाहर वो क्या देख पा रहा है? पोएट के एक बच्चा बैठा हुआ है जो कि अब सही से चल नहीं पा रहा है, वो अपने चारों पैरों और हाथों की मदद से चल रहा है। All by himself and gathering and gathering brambles. और वो चल रहा है और वो ब्रैम्बल्स इकट्ठा कर रहा है। ब्रैम्बल्स एक तरह का एक बेरीज के जैसा एक फ्रूट होता है। Here is a tramp who stands and gazes and here is the green for stringing the daisies. और <clears throat> ये एक ट्रैम्प है जो कि खड़ा होकर देख रहा है। ट्रैम्प का मीनिंग है एक ऐसा इंसान जिसके पास कोई काम ना हो, वो इधर उधर बेकार में ही घूम रहा हो और वो भी खड़े होकर ट्रेन की तरफ देख रहा है। और एक झाड़ी है जिसमें डेजीज, डेजीज एक फ्लावर का नाम है, उनको उगाने के लिए एक झाड़ी है। Here is a cart run away in the road lumping along with man and load. और रास्ते में एक बैलगाड़ी भी है जो कि बहुत ज़्यादा धीरे धीरे चल रही है क्योंकि उसके ऊपर बहुत ज़्यादा बोझ रखा हुआ है। And here is a mill and there is a river, each a glimpse and gone for ever. और यहाँ पर एक मिल है, मिल का मतलब एक फैक्ट्री, और यहाँ पे एक नदी है और बस जल्दी से वो दिखते हैं और हमेशा के लिए फिर गायब हो जाते हैं। ओके, सो अगर आपको वीडियोस अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.